नमस्ते, अमीता डोट संकर की किचन मापका सुआगत है, मैं अमीता आज आपके लिए लेकर आए हूँ, दलपूरी और चनना दाल के पराठे, दाल के पराठे बोलिए या दाल के पूरी बोलिए, या दलपूरी बोलिए आप जैसे अपनी भाशा में बोल सकते हैं, ये बिहा साबु धनिया ले रही हूं दो चमच के करेब एक चमच जीरा ले रही है दो लाल मिश ले रही हूं और आट-दस काली मिश ले लेने हैं इसे हमें रोष्ट करूंगे सब को ताजा रोष्ट करके बनाने से इसमें बहुत ही अच्छी खुसबूर बहुत है क्योंकि रोष्ट क जब तेल गरम हो जायते में ठोरी से एक चुट के हिंग डालूगी तोरी सी जीरा डालूगी are थोड़ी एक लाल मिर्च डालूगी फोरण के लिए इस तरह से हम एक लाल मिर्च डालें वे यह जब पक जाएगा तब इसमें में ती से चार तरमाटर कट करके रखेए हूँ इसे चार बचुने लिए Magyam ज्यादा पॉदरّ कि सबूसिए जीरा पॉर्डर्र कॉडर्र तो लिरे विए कोड़ेसी आनो आर्या के ड् सुर्व ऑली से अन्या करें होश्तिक अन्या कर तरह से मसाले इसемे एड़ करेंगे ताकि कि इसमें थोड़ा सा मिठा के इसरे सभी मैंने देवात, मैं मेरं और इसों सालुरी या चिनी सुक्रा इभान के प्रभावगी को में मुछ नहीं है आपने ऊफरान तक है जा काको कहा है यो जाता तो यह एता बात हुआ है सबसें क्ते के कर मुझत कर से और मालें आप द niveau कि उसके पका लिक्णारा अब चीछ? डाल कर लेते हुए यह दाल देके मैं रात को बिगो के रखे थी ओबर नाइट चना की डाल एक कप के करें यह चना की डाल है तो यह भीगा हुआ है तो इसे हम पहले तड़का लगा के सीटी लगाएंगे तो इस तरह से मैं दो चमच के करीब ऑईल डाल रही हूँ जब गरम ह तुर। मैं तूरी इस हींग़ डालूग जब गरम हो जाए तूरी से हींग हो जाले हैंbut के सब्सक्यूट सब्सक्राइब 1 इसमें करें का गाद् सब्सक्राइब ये जब मेतिक दाने पक जाए इसमें तो हम इसमें डाल एड़ करेंगे जो डाल में राद को भीगो के रखेती तो उसे हम इसमें डाल देंगे इस तरह से डाल को डाल दें डाल को थोड़ी से भूने इसमें इस तरह से डाल भून जाए तो थोड़ी से हम इसमें हल्दी और न करें जितना इसमें अबसोफ हो जाए तो इस तरह से हम थोड़ा सा पानी दे के इसमें सीटी लगा लेंगे और इता कि यह सीज़ जाए तो इस तरह से हम इसे सीटी लगा लेंगे जब तक हमारा सीटी लग रहा है तो तक हम आटा को लगा लेते हैं ताकि आटा हमारा सेट हो यहाण काटा ले रही हूं इसний में ठोड़ी सी नमक ढाहरा है छोड़ी सी अज़माई डानुक्त सी को आजमाई डालों कि चनिके दालं थोड़ा पचने में correct फिर्फ्रोब्लम हो इस लिए से हम सारी को मिक्स करेंगे नमक और अजबाइन को आटे के साथ और इसे पानी के साथ आटा लगाएंगे जब तक मैं आटा लगा लग रहा है तब तक आप मेरे चैनल को यूट्यूब के चैनल को सबस्क्राइब कर लें ताकि मेरी वीडियो सारी आपके पास पहुंचे तो इ डाल की से ग्रिस करेंगे, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाया है तो इस तरह से हम की ढाल के तो इसे हम खाता है म serĩ के लिए चोड़े गर इंगे जैने कमारी apologize हो चुक ine है अब इसे मिक्स कर लेंगे जब तक यह चुड़ी ए तक अब शाणी कर ले कर लेंगे खार को अदो मिक्स हो जाए तो इस तरह से मिक्स कर ले अब चटनी हमारा रेडियो हो चुका है तो हमारा जब तक गैस भी कर निकल गया होगा मैं यह थोड़ी से डाल बना रही हूँ इसलिए मैं इसे सीटी के लगा के छोड़ दीते हैं अगर आप ज्यादा डाल बना रहा है तो इसे एक सीटी के बाद गैस को निकाल दे ताकि आपके इस्टपिंग अच्छी दरदरा बने हमें इस्टपिंग इसकी दरदरा बनानी है इस तरह से यह हमने निकाल लिया है प्लेत में ताकि थोड़ी ठंडी हो जाया है आप इसे छाय तो मिक्सी में भी पीछ सकते है मैं यह मिक्सी में नहीं पीछ 슈 हूं जाता है तो इस तरह से हम इसे मैस करेंगे मैसर से क्योंकि इसमें दरदरा रहेगा तो अच्छा इसमें टेश्ट आएगा दरदरा का तो इसमें मैस करके से दरदरा बना रही हूँ और जब तक मैं दरदरा बना रहे हूँ ता अगर फेस्बुक में आप वीडियो देंगे न Bereich करें कमेंट मन बता हैं का लगpower किसे नहीं रगतिा तो भी स्क्री खुआ किमारी रेदानीा उज्छ के सपाने नहीं तो इसक्तारे किolas diva को मिक्स करें ये सारा डाल देंगे, अब ये जो मसाले मैंने पहले से तैयार कर रखे थे, वो मसाले मैं इसमें डालूँगी इस तरह से, अब इसमें मैं थोड़ी सी उपर से गरम मसाला और चाट मसाला भी डालूँगी, अगर आपके पास आम चुरे तो आम चुर आप डाले, मेरे पास आ मुंत्त भंपक्ताम दाल सकते तो इस तरह से हम सारे डालके अब नमक इसमें भंगarin धैसमें से डाल्याइब सारा श्रफिंग को ऑची तरह से oppression कर लेंगे हमूं तो यह हमारा मिक्स हो चुक Sharos मेड बना लोगी प्रुटी पराटे के साइज के हिसमें बरूटी रोफिंग को सब्मेड के लाइख यह बनां, इस तरह से क्या को घूर понaking चाहिते हो ऐसंता रहीं जितनी बढ़ी लोई है उसके चाहिक है competition दो सबसेद इसे नहीं करें तब हमाव जादा नहीं तो इसका फ्लेवर पता चलेगा आपको इस तरह से मैं और भी डाल रहे हैं इस तरह से दबाते हुए और घुमाते हुए इस तरह से चलाएं दबाते हुए और घुमाते हुए इस तरह से भरे देखें ये डाल की रोटी ने कभी भी आप खा बना सकते हैं डाल की पूरी और इक्स्ट्रा आटे थे वो मैंने निकाल दिये अब इसे हातों से इस तरह गुमाते हुए जिस तरह हम पराटे रोटी बेलते ज्यादा दवाक नहीं बेलेंगे हम इसे नॉर्मली सॉप शोप बेलेंगे ताकि अच्छी तरह से बेल जाए और फटे भी नहीं तो इस तरह हमारा हम इसे बेल लेंगे पहले यह बेल चुका है अब हम इसे सेकेंगे आप चाहे तो सारे पराटे जितने बनाने है उतने एक साथ बना सकते हैं और नहीं तो आप एक करके भी सेक सकते हैं यह तावा मैं पहले से रख रखी थी यह तावा मेरा गर्म हो चुका है तो इस तरह से हम ताबा को गर्म कर चुके हैं अब हम इसमें सेकेंगे तो इस पराठे डालके अब इसे हम पलटके तरह से पलटेंगे और इसमें गी लगाएंगे आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं ओयल भी लगा सकते हैं मैं यह गी लगा रही हूँ यह मेरे घर का घी है तो इस तरह से हम पराटे में लगाएं घी कम ज़्यादा आपने इसे आपसे डाल सकते अगर आपको ज़्यादा घी पसंद है तो ज़्यादा डाले और कम पसंद तो कम डाले अगर घी नहीं खाना चाहते है ताब बिना घी के रोश्ट भी बना सकते हैं म इस था इस चलते हैं पुड़ी मनांने के और यह अब हम दल-पूरी बनाएंगे इस तरह से दल-पूरी बनाएं आप इस तरह से चोटी छूटी लोहियां लें सेम प्रोसेस है सिर्फ लोहियां को पूरी के जैसे छोटी-छोटी बना लें और छोटी-छोटी पूरियां बनाएंगे सेम जैसे वो बनाये थे पराठे हमने और इस तरह से हम पूरियां भी बनाएंगे इस तरह से छोटी-छोटी हम लोहियां बनाएंगे तारे नचाल में अध्याया को दबाते हुए भरेंगे फिरेंगे इस थाय साध्य में अगर अगर एक्ष्ट्रा आँटा है तो आप यह निकीन काला सकते हैं इसमें छोटी सिपोडें के हमिसे बेलेंगे जाहे, अप चाहे तरहे को एक टाना सकते उसका है उसका है जाहे तौ आप 7 के साथ भी तल सकते हैं, है चाहे तो साथ के साथ भी तल सकते हैं अब बताए हमारे वीडियो कैसी लग रही है आप कमेंट में ज़रूर बताएगा और हमारे रेसिपी का आपको कैसी लगती है ये भी ज़रूर बताएगा ये देखिए तब तक पूरी हमारी बन चुकी है ये इस तरह से सारी पूरी आप बना ले ये देखिए ये अंदर कितन हमें यह बन चुक है आप खाईए एंजोई किजिए थांक यू वाचिंग मैं वीडियो बाइट टेक केर थांक यू बाइबाइब